Hello friends, welcome to my YouTube channel Techie Ajeet. Friends, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Axis bank neo credit card के बारे में, जानेंगे इसकी अप्लाई प्रोसेस और वीडियो Vkyc के बारे में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। ये creditcard आपको lifetimefreecreditcard के रूप में मिलेगा। आपको इसके लिए कोई भी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल चार्ज नहीं देना होगा। इस creditcard को अप्लाई करने के लिए आपको Axisbank की वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में Axis bank neo credit card search करना है। यहाँ पे आपको axisbank dot com slash cards के नाम से लिंक मिलेगा, उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको Neo credit card से रिलेटेड सारी डिटेल्स मिल जाएगी, इसके बेनिफिट्स, Charges वगैरह के बारे में। यहाँ पे देख लीजिए आप, फीस एंड Charges में Life time Free लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको ऊपर अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको अप्लाई करने के लिए अप्लाई now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, are you existing bank customer, yes या नो। अगर आपके पास पहले से Axisbank का कोई बैंक अकाउंट या creditcard है तो आपको येस पे क्लिक करना है, और अगर नहीं है तो आपको नो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आपकी कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे मोबाइल नंबर हो गया, पैन नंबर हो गया, आपका रेजिडेंस का पिन कोड हो गया, आपकी नेट एनुअल इनकम हो गई। ये सब डिटेल्स फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे कुछ और बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, जैसे आपका नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गई, आपका जेंडर हो गया। उसके बाद आपको मदर्स नेम और फादर्स नेम फिल करना है, आपका मैरिटल स्टेटस फिल करना है, क्या आप मैरिड है या अनमेरिड है। अब आपको यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स फिल करनी होगी। आपको दो तरह के एड्रेस फिल करने होंगे, एक आपका रेजिडेंस एड्रेस फिल करना होगा जहाँ पे आप करंटली रहते हैं, और दूसरा आपका ऑफिस एड्रेस फिल करना होगा। करंट रेजिडेंस एड्रेस फिल करने के लिए आपको एंटर रेजिडेंस एड्रेस के सामने टिक मार्क करना होगा। यहाँ पे आपको आपकी करंट एड्रेस डिटेल्स फिल करनी होगी। एड्रेस डिटेल्स फिल करने के बाद आपको अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको ऑफिस एड्रेस फिल करना है। ऑफिस एड्रेस फिल करने के लिए आपको एंटर ऑफिस एड्रेस के सामने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपने ऑफिस की डिटेल्स फिल करनी होगी। डिटेल्स फिल करने के बाद आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। अब अगला ऑप्शन है where you would like to receive your card, मतलब आपको अपना कार्ड कौन से एड्रेस पे डिलीवरी चाहिए, रेजिडेंस या ऑफिस। तो आपको जिस भी एड्रेस पे चाहिए उसके सामने आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन में आपको अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। सभी डिटेल्स भरने के बाद आपको नीचे चेकबॉक्स मिलेगा, उस पर टिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड का। अगर आपका खुद का बिजनेस है तो आपको सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करना है, और अगर आप सैलरीड है तो आपको सैलरीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
अब आपको यहाँ पे अपनी जॉब और सैलरी से रिलेटेड कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे आपकी नेट एनुअल इनकम क्या है, आपका एम्प्लॉयमेंट सेक्टर क्या है, आपका सोर्स ऑफ फंड क्या है, टाइप ऑफ इंडस्ट्री क्या है आपकी। इसके बाद आपको आपकी कंपनी का नाम फिल करना होगा जहाँ पे आप काम करते हैं। इसके बाद आपको दो ऑप्शन और मिलेंगे, जिसमें पहला ऑप्शन है कि आपको इस कंपनी में काम करते हुए कितना टाइम हो गया, और आपका दूसरा ऑप्शन है उसमें आपको फिल करना है कि आपको जॉब करते हुए कितना टाइम हो गया। सभी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे कुछ creditcard सजेस्ट किए जाएंगे, जिनमें से आपको जो भी creditcard अप्लाई करना है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो हमें Neo credit card अप्लाई करना है तो आपको Neo credit card सिलेक्ट कर लेना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको एक चेक बॉक्स मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन मिलेगी जिन्हें आपको एग्री करना है। इसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपका creditcard का जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली फिल हो गया है। यहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर दिया गया है जिसे आपको नोट कर लेना है। वीडियो Vkyc के लिए आपके पास मेल या मैसेज के थ्रू लिंक आएगा, उसको आपको ओपन कर लेना है। लिंक को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको आपके creditcard का रेफरेंस नंबर एंटर करना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। आपके पास ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी एंटर करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको स्टार्ट वीडियो Vkyc का एक लिंक मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको आपका पैन नंबर और मोबाइल नंबर ऑलरेडी फिलअप मिलेंगे। आपको नेक्स्ट ऑप्शन में आपका आधार कार्ड एंटर करना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको कंफर्म ओटीपी पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रोफाइल की कुछ डिटेल्स वेरीफाई करनी है, उनको वेरीफाई करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे तीन चेक बॉक्स मिलेंगे, आपको उन चेक बॉक्स में टिक करना है। चेक बॉक्स पे टिक करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको एक एजेंट से कनेक्ट किया जाएगा ताकि आपकी वीडियो Vkyc कंप्लीट हो सके। इससे पहले आपके कुछ परमिशंस को अलाउ करना होगा। वीडियो Vkyc के दौरान आपकी फ़ोटो कैप्चर की जाएगी और आपके पैन कार्ड की फ़ोटो कैप्चर की जाएगी। इसके अलावा आपसे आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स कंफर्म की जाएगी। इसके बाद आपकी वीडियो Vkyc कंप्लीट हो जाएगी। एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद बैंक आपकी एप्लीकेशन का रिव्यू करेगा। अगर आप एलिजिबल हुए तो आपका creditcard अप्रूव हो जाएगा और इसका मैसेज पाँच से सात दिन में आपके मेल या मोबाइल नंबर पे आ जाएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.